तो आज अपना Realme 8 5G launch हो चुका है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग एक ऑनेस्ट ओपिनियन देने वाला हूँ कि कैसा फ़ोन है, क्या आप लोगों को ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या फिर इस फ़ोन के अंदर सिर्फ 5G या बाकी की सारी स्पेसिफिकेशन आपको बेकार मिलती है, या फिर आप लोगों को एक काफ़ी सही पैकेज मिलता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ एंड बताने वाला हूँ कि ये फ़ोन किन लोगों को लेना चाहिए। सो हेलो सुल्तान, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Realme 8 5G के बारे में। तो आप लोगों को सब कुछ बताने वाले इस फोन के बारे में, प्राइस वगैरह, स्पेसिफिकेशन वगैरह सब चीज़ें बताने वाला हूँ। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड का शेयर कर लेना, उसके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए शुरुआत करते हैं फ़ोन के डिस्प्ले एंड डिज़ाइन से। तो इधर आप लोग को एक कॉम्पैक्ट डिस्प्ले मिलती है एंड मेरे को Realme की चीज़ काफ़ी सही लगती है कि इधर आप लोग को मैक्सिमम टाइम एक कॉम्पैक्ट डिस्प्ले ही मिलती है। बाकी इस फोन के अंदर आप लोगों को 6.5 इंचेस का फुल एच डी प्लस का आईपीएस पैनल मिलता है। इधर आपको हाई रिफ्रेश रेट मिलता है, इधर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, इधर आपको पंच होल मिलती है जो आपको बैक मिलती है, प्लास्टिक की मिलती है। बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं एंड इस फोन का डिजाइन मेरे को काफी ज्यादा सही लगा, तो मतलब डिजाइन वाइज भी आपको अच्छा फोन ये मिलता है। तो वहीं चलते कैमरे डिपार्टमेंट के अंदर, जैसा आपको पता है इस फोन के अंदर आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलते हैं। फोर्टी एट मेगा पिक्सल जो आपको सैमसंग का जी एम वन वाला सेंसर मिलता है, plus two megapixel macro shot, plus two megapixel depth sensing के लिए इधर आप लोग मैक्स फुल एच डी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। जो मेरे को थोड़ी सी बेकार चीज़ लगी कि इधर आपको फोर के का ऑप्शन नहीं मिलता एंड उससे ही बेकार इधर आपको अल्ट्रा वाइड का भी कोई कैमरा नहीं मिलता। तो ये चीज़ मेरे को बहुत ही ज़्यादा बेकार लगी कि अगर फ़ोन कोई लॉन्च कर रहे हो पंद्रह हज़ार पे एंड उसके अंदर आप लोग अल्ट्रा वाइड का कैमरा नहीं प्रोवाइड कर रहे, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बेकार हो जाती है। वहीं बात करते हैं सेल्फी की, तो इधर आप लोगों को सिक्सटीन मेगा पिक्सल की सेल्फी मिलती है जो ठीक है अपने प्राइस के हिसाब से। वहीं चलते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट के अंदर, तो इधर आपको डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का प्रोसेसर मिलता है, जो आपको सेवन एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, मान लीजिए फिफ्टी सेवन का आपको जी पी यू मिलता है एंड आपको एक फाइव जी फोन मिलता है, तो मतलब काफ़ी सही आपको प्रोसेसर मिल जाता है। बाकी ये आपको जी नाइन्टी फाइव से पावरफुल प्रोसेसर नहीं मिलता and Snapdragon seven thirty two G से भी आपको पावरफुल प्रोसेसर नहीं मिलता, बट हाँ फाइव जी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हो तो आपको काफ़ी सही प्रोसेसर मिलता है। वहीं चलते हैं बैटरी डिपार्टमेंट के अंदर, तो इस फोन के अंदर आपको बैटरी तो अच्छी मिलती है, पाँच हज़ार एम एच की टाइप सी का पोर्ट भी मिलता है, बट इधर आपको एटीन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है एंड आपका फोन भी एटीन वोल्ट का ही फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड फास्ट चार्जर भी आपको बॉक्स में एटीन वोल्ट का ही मिलता है। तो ये चीज़ मेरे को थोड़ी सी बेकार लगी कि फास्ट चार्जिंग थोड़ी सी कम आपको इधर मिलती है। मेरे हिसाब से इधर आप लोग को थर्टी वोल्ट की तो फास्ट चार्जिंग देनी चाहिए थी Realme वालों, बाकी ठीक है। बात करते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इधर आप लोग को थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाता है, इधर आपको बेसिक सारे सेंसर मिल जाते हैं, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है, डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाता है, यूएफएस टू पॉइंट वन का स्टोरेज टाइप मिल जाता है, L P D D R four X आपको रैम टाइप मिलती है, Android eleven out of the box मिलता है, Realme U I two point O मिल जाता है, वाइल्ड वाइल्ड एल वन मिल जाता है, कैमरा टू ए पी मिल जाता है, वन एट्टी हर्ट्ज का इधर आपको टच रिस्पॉन्स रेट मिल जाता है एंड इधर आप लोगों को ड्रैगन टेल की प्रोटेक्शन भी मिलती है। वही बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की, तो इस फोन के अंदर आप लोग को फोर जीबी की RAM, one twenty eight GB की रोम मिलती है पंद्रह हज़ार के प्राइस पे एंड एट जीबी की RAM, one twenty eight GB की रोम मिलती है सत्रह हज़ार के प्राइस पे। मेरे हिसाब से सिक्स सिक्सटी फोर का वेरिएंट देते बेस वाला तो ज़्यादा बेटर रहता।
बट हाँ, बात करते हैं कि भाई किन लोगों को ये फ़ोन लेना चाहिए। तो अगर आप लोग की प्रायोरिटी फाइव जी ही है, मतलब आपका बजट है पंद्रह हज़ार का एंड आप लोग को सिर्फ फाइव जी चाहिए, बाकी की सारी चीज़ों से आप लोग ऐसे मतलब हो सकता है आपको कोई बड़ी दिक्कत ना हो कि फ़ोन के अंदर अल्ट्रा वाइड ना हो एंड डिस्प्ले भी आपको इतनी कुछ अच्छी नहीं मिलती अगर आप लोग इसको Realme 8 से कंपेयर करते हो, क्योंकि इधर आपको सुपर एमोलेड का पैनल मिलता है, कैमरा वगैरह भी आपको एवरेज ही मिलते हैं, मतलब इतने कुछ खास नहीं मिलते, प्रोसेसर भी आपको इतना कुछ तगड़ा नहीं मिलता, मतलब हाँ अच्छा मिल जाता है एंड बैटरी वगैरह में फास्ट चार्जिंग वगैरह की यहाँ पे कमी कर दी गई है, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है। बाकी अगर आप लोग को सिर्फ फाइव जी आप लोग की प्रायोरिटी है देन आप लोग इस फोन की तरफ जा सकते हो, अदरवाइज आपको Realme 8 इससे बेटर ऑप्शन मिल जाता है सेम प्राइस के अंदर। तो अभी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय बताओगे भाई आपको ये फोन कैसा लगा। बाकी कुछ भी आप लोगों को कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना तो आप लोग लिख सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर दो, तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। मिल जाए किसी ओपी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।